हेलो दोस्तों, ABC COACHING यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में कक्षा दसवीं साइंस के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सभी छात्र अंत तक बने रहें। और दोस्तों, इस वीडियो में बताए गए हर एक क्वेश्चन को आप अपने कॉपी में नोट करते जाइएगा और एग्जाम से पहले पहले इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से जो है याद कर लीजिएगा, रिविजन कर लीजिए, हो सके तो इसको रट लीजिएगा। और दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, ताकि बोर्ड एग्जाम की तैयारी इसी प्रकार से आप लोग करें। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन आप देखें तो यहाँ पे लिखा है कि निम्न में कौन सा युगल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा A G N O three विलयन एवं कॉपर धातु। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखें तो लिखा है कि लोहे के फ्राइंग पैन को जंग से बचाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि का उपयुक्त है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, लोहे को जो है जंग से बचाने के लिए हम ग्रीस भी लगाते हैं, पेंट भी करते हैं और जिंक की परत भी चढ़ाकर हम उसे सुरक्षित रखते हैं। तो दोस्तों इसलिए दोस्तों इसका आंसर जो आएगा इनमें से सभी, ऑप्शन नंबर डी आंसर इसका सही सटीक होगा, राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक की बजाय टीन का लेप होता है क्योंकि, तो देखिए यहाँ पे समझिएगा दोस्तों, खाद्य पदार्थ, ठीक है, जो खाने वाले पदार्थ हैं उनके डिब्बों में जो है जिंक की बजाय जो है वो टीन का लेप लगा होता है। तो ये क्यों होता है, इसका कारण आपको बताना है। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ये हो जाएगा टीन की अपेक्षा जो है जिंक अधिक अभिक्रियाशील होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा, याद रखेंगे। और इन सभी क्वेश्चन को आप अच्छे से रट लीजिएगा, ये सभी क्वेश्चन आपकी बोर्ड की परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है कि कोई धातु ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करता है या करती है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व क्या हो सकता है। यानी दोस्तों ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर जो है वो उच्च गलनांक की, उच्च गलनांक वाला जो है यौगिक का निर्माण करता है और यह यौगिक जो है जल में विलय भी होता है। तो अब ये तत्व क्या हो सकता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए जो है सही आंसर होगा कैल्शियम। अगला है कि सीनाबार किसका अयस्क है? तो सीनाबार जो है पारा का अयस्क है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला है तांबा और जस्ता के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? तो देखिए तांबा और जस्ता के मिश्र धातु को हम पीतल कहते हैं। यह क्वेश्चन जो है पिछले बार भी पूछा गया था और ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट इस बार भी आएगा, इसलिए आप लोग इसको अच्छे से याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है सातवां नंबर, लिखा है कि एक्वा रेजिया में एच सी एल एवं एच एन ओ थ्री का अनुपात होता है। तो दोस्तों इसका अनुपात होता है तीन अनुपात एक, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। हमेशा याद रखेंगे हाइड्रोजन क्लोराइड, ठीक है, हाइड्रोजन नाइट्रोजन ऑक्साइड का जो है जो अनुपात होता है वो तीन अनुपात एक होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ठीक है।
अगला है निम्न में से कौन उभयधर्मी ऑक्साइड है? उभयधर्मी ऑक्साइड ऑप्शन नंबर ए होगा A L two O three, ये वाला तो मैंने पहले भी आप लोगों को बताया हुआ है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है सीसा एवं टीन का मिश्र धातु को क्या कहते हैं? इसे हम सोल्डर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा सोल्डर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन, निम्न में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो देखिए दोस्तों लिथियम को हम चाकू से काटा जा, काट सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर किसमें दिया गया? ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है लिथियम। ये तो काफ़ी इजीली क्वेश्चन है और लेकिन वीवीआई है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखें, लिखा है कि कौन सी मुलायम धातु को चाकू से काटा जा सकता है? तो दोस्तों ये तो सभी को पता है कि सोडियम को जो है चाकू से आसानी से काटा जा सकता है और ये मुलायम धातु भी है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी जो है इसका सही आंसर होगा सोडियम। अगला है कौन सा धातु कमरे के ताप पर द्रव होता है? तो कौन से धातु जो है कमरे के ताप पर द्रव होता है? ये तो आप लोगों को सभी को मालूम होगा, मैंने पहले भी बताया हुआ है, डिस्कस किया हुआ था, और ये पिछले बार जो है तीन साल से लगातार ये क्वेश्चन आ रहा है, तो इसको जो है आप लोग याद रखेंगे। ये पारा जो है ये कमरे के ताप पर जो है द्रव अवस्था में होती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर होगा। अगला है कि निम्न में कौन सा अधातु है जो द्रव अवस्था में रहती है? तो ये जो है ब्रोमीन जो है ये अधातु है लेकिन द्रव अवस्था में रहती है, तो ऑप्शन नंबर आपका ए ब्रोमीन जो है सही आंसर होगा। अगला है सबसे कठोर तत्व कौन है? तो सबसे कठोर तत्व जो है हीरा है। दोस्तों आप लोगों को मैंने बताया था कि हीरा का क्रिस्टलीय जो फलन होता है ये काफ़ी मजबूत होता है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका बी जो है सही आंसर होगा, हीरा जो है ये कठोर तत्व है, ठीक है। अगला है एक अधातु जिसमें चमक होती है, तो देखिए आयोडीन में जो है चमक होती है, तो ऑप्शन नंबर इसका जो बी होगा सही आंसर होगा। ऐसा आयोडीन ऐसा एक धातु है जिसमें चमक होती है, लेकिन आप लोगों को पता होगा धातु में चमक नहीं होते हैं, लेकिन आयोडीन एक धातु धातु होने के साथ साथ जो है इसमें चमक होती है दोस्तों, इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला है कि वह कौन सा अधातु है जो विद्युत का सुचालक होता है? तो यह दोस्तों ग्रेफाइट है, ठीक है। ग्रेफाइट एक अधातु है लेकिन ये विद्युत का जो है सुचालक होता है। अगला है इनमें से कौन ठंडे जल के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है? तेजी से अभिक्रिया कौन करती है? सोडियम। ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर होगा, ठीक है। इन सभी क्वेश्चन को आप लोग कॉपी में नोट करते जाएं और इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर है, दिया है कि निम्न में से किसको पीट कर पतली चादरों में परिवर्तित किया जाता है? तो दोस्तों जस्ता को जो है पीट कर हम पतली चादर में हम परिवर्तित कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो है ये प्रक्रियाएं कौन सी है, मैंने आपको पहले बताया था, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ऐसी कौन सी मतलब ऐसी विधि जो कि हम पीट कर जो है पतले चादर के रूप में बदल सकते हैं उसको हम क्या कहते हैं, अर्धातवर्धिता कहते हैं या कुछ और कहते हैं। आप मुझे जो है नीचे कमेंट करके बताएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर देखिए, तो लिखा है कि निम्न में कौन आयनिक यौगिक है? तो आयनिक यौगिक कौन है? ये है सी ए सी एल टू, ठीक है, C A C L two, option number C इसका सही आंसर होगा। अगला है निम्न में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो कौन अब सबसे अधिक क्रियाशील है दोस्तों? ये हो जाएगा कॉपर, ठीक है, ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए, सी यू जो है यानी कि कॉपर जो है सबसे अधिक अभिक्रियाशील है।
अगला 21 नंबर क्वेश्चन है, लिखा है कि शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो ये 24 कैरेट का होता है, ये तो आप सभी को मालूम है, तो ऑप्शन नंबर सीधा डी में लगा दीजिएगा 24 कैरेट। अगला है, सोना पर जिंक की परत चढ़ाने की विधि को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग कहते हैं दोस्तों यशद लेपन। ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर होगा, यशद लेपन, ठीक है, याद रखेंगे। सोना को सो, लोहा पर जो है जिंक की परत चढ़ाने को हम लोग क्या कहते हैं? यशद लेपन कहते हैं। अगला है, निम्न में कौन सबसे अभिक्रियाशील है? तो सबसे कौन अभिक्रियाशील है? पोटेशियम जो है सबसे कम, सबसे अधिक जो है ये अभिक्रियाशील धातु है, ठीक है, याद रखेंगे। अगला है, हीलियम कैसा तत्व है? हीलियम जो है अक्रिय तत्व है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। अगला है सिलिकॉन धातु है, तो सिलिकॉन क्या है? जरा ध्यान दीजिएगा, सिलिकॉन क्या है? ये उपधातु है। तो यहाँ पे पूछा गया सिलिकॉन क्या है, तो सिलिकॉन क्या है? एक उपधातु है, ठीक है। तो इस चैप्टर का मैंने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है 25 बताए हैं। इन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोगों को अच्छे से याद कर लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा। और आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि इसी प्रकार के जो है वीडियो की मदद से आप अपनी बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें।